मकर रासी वालों का आज का रासी फल यणि की 3 सेप्टेम्बर 2020 का रासी फल लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 3 सेप्टेम्बर 2020 के पंचांग के बारे में आज तित्थी है प्रती पदा नक्छत्र है पुर्वा भादर पद पक्छ है कृष्न पक्छ दिन है गुरू बारे आज के दिन सुर्य उदे हो रहा है 6 बजे में सुर्य अस्त हो रहा है 6 बज के 49 मिनट में रितू है सरद आजी का दिन काल है 12 घंटे 49 मिनट 31 सेकेंड का महिना है अस्विन आजी का सुब शमय है 11 बज के 54 मिनट एम से 12 बज के 45 मिनट पीम तक असुब काल सुरू होता है 10 बज के 13 मिनट एम से 11 बज के 4 मिनट पीम तक राहु काल सुरू होता है एक बज के 54 मिनट पीम से 13 बज के 49 मिनट पीम तक दिसा सूल है दक्छिन दिसा की ओर तो ये था आजी का पंचांग दोस्तों इस बेडियो के अंत में आज के दिन का भाग्य साली रंग भाग्य साली अंक और आज के दिन का अनोखा तोटका है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रियास करें ताकि आज के दिन आपके जीबन में कहीं कोई पड़ेसानी कहीं कोई समस्या नहीं हो लेकिन साथ में इस बेडियो को आप लाइक कर दे इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दे और वेडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने शब से पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके दामपत्ते जीबन ने आपके बैबाहिक जीबन के बारे में दोस्तों दामपत्ते जीबन के द्रिष्टी को उनसे आपका शमय बहुत ही जियादा बिहतर और सांदर है आज से पहले अगर आपके जीबन साथी के साथ आपका शम्बंध खराब हो गया था कमजोर हो गया था तो आज के दिन अपने संबंध को आप मजबूत करने का प्रियास करें ताकि आने वाले शमय के दोरान आपके दामपत्ते जीबन में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई शमस्या नहीं हो लेकिन अगर आपके कामकाज बेपार बेवसाई की बात करें तो कामकाज के दृष्टी कौन से आपका शमय सामानने से बहुत जियादा नीचे है आप मेंसे जो भी लोग आजी के दिन से नए काम की सुरुआत करना चाहते हैं तो नए काम को सुरु करने से आपको बचना होगा अन्य था आने वाले समय के दोरान आपके कामकाज आपके काड़े अच्छत्र में आपको पड़ेसानी का सामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके घर पड़िबार की बात करें तो घर पड़िबार के दृष्टी कौन से भी आपका शमय सामान ने से बहुत ज्यादा नीचे है आजी के दिन संभब है कि आपके घर पड़िबार में किसी बिक्ती काशु आस्ते खराब हो जाएगा कमजोर हो जाएगा और इस वज़ह से आपके घर पड़िबार का माहौल आपके घर का वाता बरन खराब हो जाएगा लेकिन अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही ज्यादा बिहतर और सांदार है आजी के दिन आपके प्रेम संबंध में कहीं कोई पड़ेसानी कहीं कोई शमस्या नहीं होगा तो अब बात करते हैं कि आजी के दिन आपके लिए भाग्यसाली रंग भाग्यसाली अंक और उपाई क्या है दोस्तों उपाई बहुत ही ज्यादा सामानी है आजी के दिन आप किसी भी धार्मिक अस्थान जैसे की मंदिर, गुरु द्वारा, चर्च इन जगों पर सुद्ध घी और कपूर का दान करें आपका शमैस सांदर हो जाएगा दोस्तों आजी के दिन आपके लिए भाग्य साली रंग है पारदर्सी और गुलाबी आजी के दिन आपके लिए भाग्य साली अंक है आठ यानी की एट तो यही था आजी के दिन का रासी फल तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और इस वेडियो को आप हर जगह सेयर कर दें धन्यवाद